तो उम्मीद कर रहा हूँ सब लोग ठीक होंगे। तो रिसेंटली रामसार साइट्स जो हैं और अपडेटेड हो गई हैं, दस नई साइट्स और आ गई हैं। तो सेम इसी थंबनेल के साथ एक लास्ट वीडियो मैंने बनाया हुआ है, उसमें बस ये पार्ट टू जोड़ा हुआ है, मतलब आगे कंटिन्यूएशन में मान लीजिएगा उसको, क्योंकि उसमें सारे wetlands क्या होते हैं, किस तरह का उसका क्राइटेरिया है, सारी चीज़ें मैं आपको कवर करा चुका हूँ। ठीक है, अब इसमें अनअकैडमी पर भी आप घर बैठे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के साथ जो है तैयारी कर सकते हैं, और नए बैचेस जो प्रारंभ हो रहे हैं रिसेंटली हुए हैं। इसके साथ साथ अनअकैडमी फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट भी होता है, जहां पर आप स्कॉलरशिप लेकर अपने सब्सक्रिप्शन को ले सकते हैं, और इसके लिए आप एक कोड इस्तेमाल कर सकते हैं S G Y T one zero. ये एक तरह से जादुई कोड है आपका, S G Y T one zero. इस कोड से आप जो है डिस्काउंट भी ले सकते हैं, और जब भी आप सब्सक्रिप्शन लें इसको ज़रूर यूज़ करें। वेटलैंड क्या होता है, वो बॉग, फैन, स्वैम्प, ये सारी बातें मैं आपको मतलब पिछले क्लास में बता चुका हूँ। ये स्लाइड्स इस बार इसीलिए लेके आया हूँ कि एक बार आप लोगों को याद आ जाए कि पिछले क्लास में हम लोग ये सब पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा नीचे, वहाँ से जो लर्नर्स ने नहीं देखा पहले उसको ज़रूर देख लेना, तो आपको समझ में आ जाएगा। नए जो wetlands बने हैं उनमें कुछ फैक्ट निकल के आते हैं अभी फ़िलहाल आप जो देख सकते हैं, और UPSC कुछ इस तरह के फैक्ट देना मतलब पसंद करता है शुरू से कि रामसार जो wetlands हैं, अब यदि देखो नॉर्मल wetlands तो हमें मालूम है आर्द्र भूमि पर, रामसार साइट्स में आना मतलब उसका कंजर्वेशन एफर्ट और बढ़ा देना, सिंपल सी बात यह है। ठीक है, तो रामसार वेटलैंड जो है वो अब टोटल वेटलैंड का दस परसेंट हो गया है, मतलब नो डाउट अब काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। तो ये लगभग लगभग दस परसेंट के आसपास का ये डेटा याद रखना कि टोटल इंडिया के एरिया की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, wetlands में से भी रामसार कितने प्रोटेक्टेड कितने हैं उतना टेन परसेंट के आसपास है। ठीक है, उसके बाद में ये सारा जो ऑब्जर्वेशन है, नेशनल वेटलैंड इन्वेंट्री या असेसमेंट वगैरह जो है, ये कंपाइल किया जाता है इसरो के द्वारा। ये भी कई बार आधों को पता नहीं होता, इसको भी लिख लेना इसरो। और एस्टिमेट्स ये क्या करते हैं कि इंडिया के जो wetlands हैं लगभग लगभग 4.63 के आसपास टोटल ज्योग्राफिकल और एरिया ऑफ the country के हिसाब से। तो एक ये फैक्ट है, ये हिंदू न्यूज़पेपर कवर ने कवर किया था, तो मैंने सोचा एक बार आपको फिर से याद दिला दूँ। कुछ वेटलैंड जो जुड़े हैं तमिलनाडु में, तो पहले टोटल छः के आसपास आप देखोगे, एक कुंथना कुंथन कुनम करके आपको मिलेगा, उसके बाद में गल्फ ऑफ मन्नार तो पड़ा होता है ये, वेम्बनूर ये नया होगा कुछ बच्चों के लिए, वेलोड करके भी एक ये है, और वेदांत हंगल ये हमने लास्ट वाले में मैंने बता दिया था आपको, बहुत इंपॉर्टेंट था। उसके बाद में यदि हम लोग देखें तो एक उदया मर्थांदपुरम ये आपको मिलेगा, ये इतने तमिलनाडु में। फिर सतकोसिया नंदा लेक गोवा में, और रंगना थिट्टू बर्ड सेंचुरी कावेरी के आसपास वाला ये कर्नाटक में है, और सिरपुर वेटलैंड नो डाउट इंदौर में है। ठीक है, सो ये तो मतलब पढ़ ही रहे हैं हम लोग, इनको देखेंगे। तो सबसे पहले ये थोड़ा सा कुंथनकुलम बर्ड सेंचुरी के बारे में काम काम की चीज़ें आप लोग लिख लीजिए। पहली चीज़ तो ये लिखना है आपको इसमें कि ये है कहाँ, ये एकदम बिल्कुल थोड़ा सा एकदम दक्षिण में नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ एक और पढ़ने वाले हैं हम, उसके जस्ट थोड़े से नॉर्थ में है, ठीक है। इसकी लोकेशन जरा एक बार देख लो आप लोग, ठीक है। कहते हैं ऐसा कि भैया ये दक्षिण भारत में सबसे बड़ा एक तरह से आप कह सकते हो कि ब्रीडिंग ग्राउंड है वाटर बर्ड्स के लिए, ठीक है, वाटर बर्ड्स के लिए ब्रीडिंग ग्राउंड है। तो कंजर्वेशन तो भाई मांगते हैं ये, तो इसलिए अपन ने इनको कंजर्वेशन के तहत रख दिया, ठीक है। बाकी एक इंपॉर्टेंट बात और है, इसकी खास बात यह है कि यहाँ पर लोग मतलब कम्युनिटी पार्टिसिपेशन का यदि कहीं एग्जाम्पल देना है ना आपको कंजर्वेशन में, इसका जरूर दे सकते हैं हम मेंस आंसर राइटिंग वगैरह में भी, क्योंकि इसका कंजर्वेशन पहले भी हो रहा था और कितनी अच्छी बात है कि actively protected by and managed by Koonthankulam village community. यहाँ की जो कम्युनिटी है, जो लोकल गांव के जो क्षेत्र हैं, वो वहाँ के लोग इसको संभाल रहे हैं। उसके पीछे का एक कारण भी ऐसा है कि जो हम पेरू में नहीं पढ़ते बर्ड्स ड्रॉपिंग, जी हाँ, मतलब जो बर्ड्स के ब्रीडिंग ग्राउंड है, नेस्टिंग ग्राउंड है वहाँ पे, तो मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि पूरा फॉस्फेट वगैरह का एक सोर्स हो जाता है, तो वहाँ के लोग उसको इकट्ठा करके और इस्तेमाल भी कर लेते हैं। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि कम्युनिटी से मैनेज भी हो रहा है और कम्युनिटी के लिए उपयोग भी आ रहा है ये सब। तो फर्टिलाइजर एग्रीकल्चर तक इसका कनेक्शन है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा याद रखना, कुंथनकुलम बर्ड सेंचुरी। नेक्स्ट है गल्फ ऑफ मन्नार। इसके बारे में हम वैसे भी काफ़ी बार पढ़ चुके हैं, कुछ काम काम की चीज़ें जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ इसमें। एक तो ये यहाँ दिखाई दे रहा है अपने को, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि दो नदियाँ आपको याद रखनी है यहाँ पे, थमिरा बरनई और एक वैपार रिवर। ये दो नदियों को एडअप कर लेना जिनको नहीं पता है। फिर से लिख लो थमिरा बरनई, ठीक है, और उसके बाद में वैपार रिवर। ये थोड़ा कम ही मिलेगा यहाँ वहाँ, बाकी तो ठीक है, सी ग्रास मिलेगा और कोरल रीफ और ये सब चीज़ें बेसिक हैं, हम लोग हम हमेशा पढ़ लिए हैं। बट काम की चीज़ एक और ये भी है इसमें कि यहाँ पर हम लोग जो ये इंडेंजर्ड स्पीशीज जनरली आप देखते हो, इंडेंजर्ड मतलब इसको ब्रॉड सेंस में लेना कि जो खतरे में है, बट हमें मालूम है कि डुगोंग जो है यहाँ पर जो हमें मिलती है वो वल्नरेबल स्पीशीज है ना, मतलब इंडेंजर्ड इन द सेंस कि यहाँ और भी ऐसी कुछ खतरे में जो आई है, जैसे एक critically endangered hawksbill sea turtle भी मिलता है, वेल शार्क इंडेंजर्ड स्पीशीज भी मिलती है। तो ये तीन को तो आप लिख ही लेना, ठीक है, जिसमें ये तो बहुत फेमस है। अब मान लो UPSC का मूड हुआ कि वल्नरेबल स्पीशीज सभी लोग पढ़ते रहते हैं, तो एक दो कोई दूसरी स्पीशीज भी तो देख लें, तो ठीक है, मतलब डुगोंग के अलावा भी यहाँ क्रिटिकली इंडेंजर्ड एक हॉक्सबिल सी टर्टल है और एक वेल शार्क इंडेंजर्ड स्पीशीज आपको याद रखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये डुगोंग वगैरह है, ये वल्नरेबल है और इनके जैसे क्रिटिकली इंडेंजर्ड और भी ये जो आपको देखने को मिल रहे हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है, क्योंकि अभी तक इसके नाम से सिर्फ एक डुगोंग ही याद आता है, बट हॉक्सबी हॉक्सबिल सी टर्टल भी पढ़ के रख लेना आप लोग, है ना, और ये वेल शार्क भी रख लेना। इसके साथ साथ जो है एक इंपॉर्टेंट बात और यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा, इसका जो क्षेत्र है ना कहाँ से कहाँ तक है, तो ये ये वाला जो एरिया है, यहाँ एक प्लेस है that is called as Thoothukudi से लगा के धनुषकोडी तक, ये क्षेत्र, ये क्षेत्र को कवर किया गया है गल्फ ऑफ मन्नार के नाम से। तो ये दो प्लेस याद रखना, ठीक है।
तो दो रिवर आपने पढ़ ली होगी, थमिराबरनी रिवर और वैपार रिवर का संबंध है, प्लस तुथुकुड्डी रीजन, धनुषकोडी रीजन, ठीक है। और साथ में अपने को जो इसमें याद रखना है वो याद रखना है डुगोंग के साथ whale shark and hawksbill sea turtle. Next one is Vembanad wetland. अब वेम्बनूर wetland को मैं वही बता रहा था कि एकदम और नीचे मिलेगा ये, कन्याकुमारी के पास। तो कन्याकुमारी के पास है मतलब एकदम बिल्कुल आप कह सकते हो कि सदर्न मोस्ट टिप में मिलेगा आपको ये, ठीक है। बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के द्वारा ये एक बार रिकॉग्नाइज भी ऐसा किया गया है, तो ये थोड़ा सा महत्वपूर्ण है। नॉर्मली बस आप याद रखना ये दक्षिण में है, कन्याकुमारी वाले रीजन में आपको देखने को मिलेगा। Next one is Vellode bird sanctuary. अब वेलोड बर्ड सेंचुरी थोड़ा सा नॉर्थ में है ये, इसकी लोकेशन एक बार चेक कर लीजिए आप लोग आराम से। और काम की चीज़ है कि जो भवानी रिवर है, भवानी प्रोजेक्ट जो है कैनाल वाला, उसके आसपास ये देखने को मिलता है। कहीं कहीं कावेरी वगैरह मेंशन किया होगा, लेकिन थोड़ा सा डिटेल में आप लोग पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको जो है ये थोड़ा ध्यान से आप देखना, ये कुछ आपको लोअर भवानी प्रोजेक्ट कैनाल के पास मिलेगा, तो इससे कुछ संबंधित क्वेश्चन बना सकते हैं वो लोग मतलब। और ये नो डाउट काफ़ी महत्वपूर्ण, काफ़ी दिनों से प्रयास भी था इनका कि ये वाला जो वेलोड बर्ड सेंचुरी है इसको कैसे भी जो है कंजर्व कर लिया जाए, ठीक है। Next one is Vedanthangal bird sanctuary. कुछ दिन पहले पढ़ाया था मैंने, कौन से wetland के पास पढ़ाया था ये कमेंट सेक्शन में आपको बताना है सर। ये पिछले वीडियो में मैंने पूरा इसको डिटेलिंग कर दिया था। तो ये ओल्डेस्ट वाटर बर्ड हम कहते हैं कंट्री के में, मतलब कहीं कहीं ये मेंशन किया हुआ है इन्होंने। उसके बाद में इसका मतलब एक्चुअल में क्या है, तो हेमलेट ऑफ द हंटर, मतलब ये हिस्टोरिकली फेमस है, मतलब पहले से ही लोग मतलब वहाँ एक टूरिज्म की तरह इसको ले लीजिए, और पुरानी थोड़ा इतिहास वगैरह भी पढ़ेंगे तो वहाँ भी इनका काफ़ी ज़्यादा मेंशन है। तो वेदांत थंगल याद रखना, भूलना नहीं। और उसके बाद में कावेरी रिवर की भी बात करें तो थोड़ा नॉर्थ में है, मतलब रिवर आगे चली गई, मतलब नॉर्थ में, और ये थोड़ा उसके दूर है, एकदम नज़दीक नहीं है, बट ठीक है। तो एक बार ज़रा जल्दी से रिवाइज़ कर लो यार, नहीं तो क्या है कि वो भूलने में तो क्या है हम लोगों को वरदान हासिल है। ये एक तो ये कुंथनकुलम करके देखा है अपन ने, गल्फ ऑफ मन्नार अपने को पता ही है, ठीक है। इसके बाद में वेम्बनूर करके देखा है अपन ने, वेलोड करके देखा है, और वेदांत थंगल बर्ड सेंचुरी देखा है, ठीक है। Next one is Udaya Marthandapuram bird sanctuary है, और ये मिलेगा आपको इधर, ये भी तमिलनाडु में, ये इसकी कुछ लोकेशन है, एक इधर पढ़ लिया, एक इधर पढ़ लिया, एक इधर, ऐसे कुछ पढ़ रहे हैं हम लोग काफ़ी ज़्यादा। और होगा तो एक मैं पूरा तमिलनाडु का पूरे दस के दस का, अब दस हो गए हैं क्योंकि यूपी जैसे हाल हो गए हैं इनके भी। अच्छी बात है, अच्छा है, कंजर्वेशन हो रहा है। तो ये तमिलनाडु में आपको देखने को तो मिल ही रहा है, ठीक है, लेकिन ये ध्यान रखना तिरुवरुवर डिस्ट्रिक्ट, ये थोड़ा सा आप इसको नोट डाउन कर लेना सर, ये इसकी लोकेशन यहाँ पे। अब क्या है ना, देखो दो तीन चीज़ें हैं। अब ये न्यूज़ में आ गए हैं, Ramsar Sites में आ गए ना, तो अब इनके कंटेंट धीरे धीरे बढ़ जाएंगे, मतलब न्यूज़पेपर वगैरह में अब आते रहेंगे, तो थोड़ा सा ना ध्यान रखना, मतलब अपडेट करते रहना चीज़ों को लेके। Next one is Satkosia gorge. Satkosia मतलब no doubt Satkosia tiger reserve. अब सतकोशिया टाइगर रिजर्व मतलब आपको कहाँ जाना पड़ेगा, याद करो, सिमलीपाल नहीं पूछ रहा हूँ मैं, सतकोसिया ये ये महानदी के पास जाना पड़ेगा। तो महानदी, अब गॉर्ज मतलब ये कोई आदमी का नाम नहीं है, गॉर्ज मतलब एक लैंडफॉर्म होता है, वैली होती है नदी की जहाँ से गुजर रही हो गुजर रही होती है, अपलिफ्टेड पोर्शन जो होते हैं, स्टीपनेस होती है काफ़ी ज़्यादा स्लोप्स में, वो वाला गॉर्ज है, ठीक है। नहीं तो जॉर्ज बना के उसको जो है नया कर दो, ठीक है। तो ये महानदी रिवर से संबंधित है, पहली चीज़ तो ये याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। सतकोसिया टाइगर रिजर्व के पास इसका कनेक्शन पूछा जा सकता है, ईस्टर्न घाट वाले ज्ञान जो है वो पूछे जा सकते हैं, ये सब ज्योग्राफी पढ़ी हुई चीज़ें हैं आपकी। ईस्टर्न घाट के पास मिलेगा, पूर्वी छोर पर मिलेगा। Next most important point is Baisipalli wild life sanctuary इसके नज़दीक मिलेगा। जैसे ये यहाँ इसकी लोकेशन है, तो इधर दूसरी साइड जो आप देखोगे साउथ में तो Baisipalli bird sanctuary, wild life sanctuary आपको देखने को मिलेगा। एक गॉर्ज वैली एरियाज जो होते हैं, this is the exact location, Baisipalli इसके साउथ में यहाँ मिलेगा, ठीक है। बाकी तो ये नो डाउट टाइगर रिजर्व के साथ साथ ये सब सारी चीज़ों के लिए काम का है और महानदी के साथ याद रखना। Next one is Nanda lake. Nanda lake no doubt Goa में है, बहुत सारे लेक हैं जो मतलब काफ़ी दिनों से wetland के उसमें आने में है, जिसमें अब नंदा लेक का पहली बार नंबर लगा है भैया गोवा में। So this is the first Ramsar sites in Goa. उसके बाद में मेजोरिटी ऑफ नंदा लेक को यदि आप देखो देखोगे तो सबसे ज़्यादा काम की चीज़ है कि वो जुआरी रिवर से कनेक्शन है इसका, उसके जो रिवुलेट्स हैं जुआरी रिवर से संबंधित पूछा जा सकता है। वैसे भी हम लोग पढ़ते हैं मांडवी जुआरी रिवर कहाँ पर है ऐसा करके, तो गोवा में है, तो ये थोड़ा सा अपने को ध्यान रखना है, ठीक है। जुआरी रिवर नंदा लेक को अच्छे से पढ़ें, ठीक है, नोट डाउन कर लीजिएगा, ये सब नोट डाउन करने वाली चीज़ें हैं, कब कहाँ कैसे क्वेश्चन बन जाए, बहुत सारे लेक है सर यहाँ भी। सो नंदा लेक काम का है। Next one is Ranganathittu bird sanctuary Karnataka, location देख लीजिए, ये यहाँ पर मिलेगा, मतलब ये केरला है, ये तमिलनाडु गया है, तो इधर यहाँ पर ये अवेलेबल, मतलब साउथ कर्नाटक आप देख सकते हो। इसको काशी से भी थोड़ा कनेक्ट किया गया है, पक्षी काशी ऑफ कर्नाटका। अब ये ना मतलब थोड़ा क्वेश्चन बन सकता है, मतलब प्रीलिम्स में इसके रिलेटेड ऐसा कुछ स्टेटमेंट बना सकते हैं कि किसको हम पक्षी काशी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद में मांड्या डिस्ट्रिक्ट का तो चलो ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, कावेरी रिवर से संबंध है जिसका, ठीक है, कावेरी ऐसा भी लिख सकते हो, तो कावेरी संबंधित हो गया, या नॉर्मली मतलब आप इस चीज़ को ध्यान रखना कि एक पॉइंट ये बना सकते हैं और एक पक्षी काशी भी बना सकते हैं ये लोग, ठीक है। सो ये कावेरी रिवर आपको दिखाई देगी और ये एकदम बिल्कुल इसके साथ ये लोकेशन में यहाँ बैठा हुआ है। तो ये कहाँ की बात हो रही थी? कर्नाटक की, रंगनाथिट्टू बर्ड सेंचुरी, ठीक है। Next one is Sirpur wetland. Sirpur wetland of course the Indore, Indore में मिल जाएगा ये, कभी आओ तो इसको देख लेना, ठीक है। अब अब थोड़ी स्थिति इसकी ठीक हो जाएगी, मतलब जो है। और काम की चीज़ है कि इस तरह से Ramsar Sites एमपी में ऑलरेडी जो अभी पिछले वीडियो में सांग के सागर हमने पढ़ा था शिवपुरी वाले रीजन में, अब ये सिरपुर ये आ गया एमपी में, और बाकी तो मतलब इंदौर में, और ये भोजलेट wetland जो है आपको भोपाल वाला मिलेगा ही मिलेगा। बर्ड लाइफ इंटरनेशनल द्वारा रिकॉग्नाइज किए गए हैं ये भी, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना कि आ, सिरपुर wetland मध्य प्रदेश का है। तो इस तरह से थोड़ा सा आ, मतलब अपडेटेड पैटर्न देखेंगे तो कुंतनकुलम बर्ड सेंचुरी हमने पढ़ा है, गल्फ ऑफ मन्नार पढ़ा है, वेम्बनूर पढ़ा है, वेल्लोड पढ़ा है, उसके बाद में इधर ये वेदांत पढ़ा है, उद्या उदया मर्थांडपुरम बर्ड सेंचुरी ये पढ़ लिया। ये कुछ तमिलनाडु के अलग दिखाई देंगे, सतकोशिया उड़ीसा का है, नंदा लेक जो है गोवा का है, ठीक है, और उसके बाद में कर्नाटक का हो गया रंगनाथिट्टू, और ये इंदौर का हो गया एमपी, ठीक है। बाकी तो ये सब आपको पता है। तो ये कुछ अपडेट हुए हैं, और इसके साथ साथ तमिलनाडु के एक साथ यदि आपको कंपाइलेशन भी करने हो तो ये आपके सामने दिख जाएगा। Gulf of Mannar, Karikili bird sanctuary, Kunthankulam करके आपको दिखेगा, पलिकरनाई करके होगा, पीछावरम, पॉइंट कैलीमेयर, और ये उद्योग मंथनापुरम करके जो आपने पढ़ा है, वेदांतंगल, वेल्लोड और वेम्बनूर, ये एक साथ आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लेना और इस कोड का इस्तेमाल कर लेना S G Y T one zero for the discount. सारी क्लासेस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये सब्सक्रिप्शन के लिए इस कोड का ज़रूर इस्तेमाल करें आप लोग। बाकी तो जो है अपडेटेड जो भी current affairs होगा मैं आपको इस चैनल पर मिलता जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, शेयर कर लेना। नए बैचेस रिसेंटली प्रारंभ हुए अनअकैडमी पर, और कॉम्बैट टेस्ट अगला सात अगस्त को होने वाला है। सारी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you so much.